उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ और मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने बुधवार को UP international trade show का उद्घाटन किया। पाँच दिन तक चलने वाले इस ट्रेड शो में 80 से अधिक देशों के 500 से अधिक विदेशी निवेशक शामिल हो रहे हैं।
What I witnessed
इस अवसर पर उपराष्ट्रपति ने मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ की तारीफ करते हुए कहा कि योगी गेम चेंजर हैं।
was beyond my concept, imagination and dream.
उन्होंने उत्तर प्रदेश की स्थितियों को बदल दिया है।
I felt I was in the most developed country in the world.
इस मौके पर केंद्र और उत्तर प्रदेश के कई बड़े चेहरे मौजूद थे।
He is on record saying, and I appreciate that, small, micro, and medium, the nomenclature doesn't define them. They drive big engine. They are the spinal force. And his discourse to us was illuminating. Under his dynamic leadership, this sector will grow exponentially in the entire nation.
उद्घाटन के बाद योगी और धनखड़ ने मिलकर ई रिक्शा से कार्यक्रम में लगे हुए स्टॉल्स का निरीक्षण किया और कलाकारों से बातचीत की। इस अवसर पर मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने स्टिक उठाकर ड्रम बजाया, जिसमें उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ ने भी उनका साथ दिया। जगदीप धनखड़ ने अपने संबोधन में कहा कि मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ गेम चेंजर हैं। उन्होंने स्थितियों को काफी बदल दिया है।
Significantly showcase Vietnam as a partner country.
उन्होंने कहा कि मैं आश्चर्यचकित हूं कि वह अपनी सरकार पर 24 घंटे नजर रखते हैं।
As one of the Southeast Asia's robust economies, Vietnam has impressive GDP of 435 billion US dollars, and we look forward to witnessing their exceptional products and innovative manufacturing practices.
उपराष्ट्रपति ने कहा कि मुख्यमंत्री योगी के नेतृत्व में उत्तर प्रदेश में सकारात्मक बदलाव आया है। उत्तर प्रदेश लगातार आगे बढ़ रहा है और उम्मीद है कि उत्तर प्रदेश इससे भी ज्यादा तेज गति से बढ़ेगा।
Heart and soul is your job.
इस अवसर पर मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने कहा कि इस ट्रेड शो को आयोजित करने का उद्देश्य प्रदेश के छोटे उद्यमियों को वैश्विक बाजार उपलब्ध कराना है।
Honorable members of Parliament,
उत्तर प्रदेश देश का पहला ऐसा राज्य है जहां खुद का अंतर्राष्ट्रीय ट्रेड
I am particularly amazed.
बद्धता, आपके सशक्त नेतृत्व और मार्गदर्शन के लिए आभार।
शो होता है। प्रदेश की एक ट्रिलियन अर्थव्यवस्था के लक्ष्य को पूरा करने में यह अहम योगदान देगा।
आज हम गौरवान्वित हैं
पिछले वर्ष ट्रेड शो में 6000 करोड़ का व्यापार हुआ था।
परम सम्माननीय महामहिम और राष्ट्रपति महोदय श्री जगदीप धनखड़ जी की गरिमामय उपस्थिति।
इस वर्ष यहां 80 से अधिक देशों के 500 से अधिक विदेशी निवेशक शामिल हो रहे हैं।
हम सभी के लिए।
मुझे याद है जब उत्तर प्रदेश, देश और दुनिया इस सदी की सबसे बड़ी महामारी को कोविड 19 से जूझ रहा था, उस समय उत्तर प्रदेश के अंदर उत्तर प्रदेश के जो कारीगर, जो श्रमिक देश के अलग अलग राज्यों में कार्य कर रहे थे, उनके सामने भीषण आजीविका का संकट खड़ा हुआ था। पूरे देश की चिंता थी कि इन लोगों का क्या होगा, लेकिन मैं निश्चिंत था। मैंने कहा यूपी में इतना पोटेंशियल है, ये 40 लाख नहीं बल्कि 4 करोड़ भी आएंगे, यूपी इन सबको अपने यहां जगह देगा क्योंकि ये यूपी के हैं। और मुझे बताते हुए प्रसन्नता है कि वे 40 लाख जो भी कामगार और श्रमिक उत्तर प्रदेश के अंदर आए थे, हम लोगों ने यूपी में एंटर करते ही उनकी स्किल मैपिंग करवाई थी और स्किल मैपिंग कराने के साथ एक-एक जनपद को हम लोगों ने पूरी स्किल मैपिंग के पूरे डाटा उपलब्ध करवाने के साथ ही उन्हें वहां पे संबंधित यूनिट में कार्य करने के लिए भी एक ऑफर उन्हें उपलब्ध करवाया। परिणाम था कहीं भी कोई अव्यवस्था नहीं फैली, बल्कि उन लोगों ने आकर के उत्तर प्रदेश की अर्थव्यवस्था को एक बूस्ट दिया और उत्तर प्रदेश आज यही कारण है कि न केवल प्रधानमंत्री मोदी जी के भारत की अर्थव्यवस्था को 5 ट्रिलियन डॉलर की अर्थव्यवस्था बनाने के अभियान में उत्तर प्रदेश भी 1 ट्रिलियन डॉलर की इकोनॉमी की दिशा में तेजी के साथ आगे बढ़ करके आज ग्रोथ इंजन के रूप में दिखाई दे रहा है। ये वही यूपी है जो आज से 7 वर्ष पहले देश के विकास का बैरियर माना जाता था। आज यह देश के विकास का एक ग्रोथ इंजन के रूप में जाना जा रहा है। इसमें एमएसएमई सेक्टर की एक बड़ी भूमिका है और हम लोगों को इस बारे में जरूर ध्यान में रखना होगा कि कोई भी बड़ा औद्योगिक निवेश बिना एमएसएमई बेस के आगे नहीं बढ़ सकता। और ये सौभाग्य का अवसर है कि उत्तर प्रदेश के पास देश का सबसे बड़ा एमएसएमई का बेस मौजूद है जिस पर हम कार्य कर रहे हैं।
Heart and soul is in the job.
इस मौके पर केंद्रीय मंत्री जीतन राम मांझी, एमएसएमई, खादी, ग्रामोद्योग व कपड़ा मंत्रालय में कैबिनेट मंत्री Rakesh Sachan तथा स्वतंत्र देव सिंह, बृजेश सिंह, धर्मपाल सिंह सैनी, Nand Gopal Nandi और Dayashankar Singh
Honorable Members of Parliament, I am particularly amazed.
बद्धता, आपके सशक्त नेतृत्व।
उपस्थित थे।